नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel thecompetitionhub पर। दोस्तों, जब हम बात करें आप सभी लोगों के लिए काफ़ी खुशखबरी की बात है दोस्तों, क्योंकि हम आपके लिए लेकर आए हैं super 30 questions जो railway Ntpc/group D की तैयारी करने वाले जो भी स्टूडेंट हैं उन सभी लोगों के लिए काफ़ी अच्छी बात है कि उनकी तैयारी में काफ़ी हेल्पफुल होगा, क्योंकि आपको ये daily science के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर मिलेंगे और आप अपनी तैयारी को अच्छा बना सकते हैं। आप अभी तक जितनी भी तैयारी किए हैं दोस्तों, ये आपके टेस्ट पेपर हैं, आप अपने इसके अकॉर्डिंग अपना आंसर बताइए और आप अपने मार्क्स देखिए कि आपके कितने क्वेश्चन सही होते हैं और कितने मार्क्स मिलते हैं। क्योंकि आप सभी लोगों को पता है दोस्तों कि लॉकडाउन की वजह से कोई भी कोचिंग, कोई भी संस्था खुल नहीं रही है और ना खुलने की वजह से आप लोगों को कोई भी प्रिपरेशन में प्रॉब्लम ना आए और आपकी तैयारी अच्छी रह सके। क्योंकि जैसे लॉकडाउन खुलता है, अगर आपके एग्ज़ाम्स करवाए जाते हैं तो आपको अपनी प्रिपरेशन में कोई कमी ना हो और आप अपने एग्ज़ाम को एक बेटर बना सकें। इसको ध्यान में रखते हुए हम आपको super 30 के क्वेश्चंस लेकर आए हैं दोस्तों, तो आप इसके आंसर ज़रूर दीजिएगा। जितने भी आपके आंसर सही होते हैं अपने आप को जज करिए कि कितने आंसर आपके सही हो रहे हैं और आपकी प्रिपरेशन कैसे चल रही है। पर अगर इससे पहले अगर हमारे चैनल पर भी पहली बार विजिट कर रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और साथ ही साथ बेल आइकन को दबा दें ताकि हमारे वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलिए दोस्तों क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, देखते हैं किस तरह के क्वेश्चन हैं। तो दोस्तों ये रहा पहला क्वेश्चन, भूकंपों का अध्ययन कहलाता है। जो भूकंप होते हैं उसके अध्ययन को क्या कहते हैं? ऑप्शन देखिए, A seismograph, B seismology, C epigraph और डी एंटोमोलॉजी। ठीक है, तो आपको इसका आंसर बताना है दोस्तों कि कौन सा होना चाहिए इसका। तो चलिए देख लेते हैं, जो इसका राइट आंसर है वो है बी सिस्मोलॉजी। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, आधुनिक वनस्पति विज्ञान का जनक किसे कहा जाता है? जो आधुनिक वनस्पति विज्ञान का जनक किसे कहा जाता है? A Theophrastus, B Linnaeus, C von Baer और डी टी एच मॉर्गन। ठीक है दोस्तों, तो इसका राइट आंसर आप लोग देखिए क्या है। ठीक है, तो चलिए इसका देख लीजिए, राइट आंसर जो है वो है बी लीनियस। आधुनिक वनस्पति विज्ञान का जनक लीनियस को कहा जाता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, जंतु विज्ञान का जनक किसे कहा जाता है? जंतु विज्ञान का जनक जो है वो किसे कहा जाता है? तो यहाँ पे देख लीजिए ऑप्शन में ए अरस्तु को, बी थियोफ्रेस्टस को, सी माइकेली को और डी एन ग्रीक को। ठीक है, तो जंतु विज्ञान की बात की जा रही है, तो आप जल्दी से बताइए। ठीक है, तो यहाँ पे देख लीजिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों ये। ठीक है, और इसका राइट आंसर है ए अरस्तु को। जंतु विज्ञान का जनक किसे कहा जाता है? तो अरस्तु को कहा जाता है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, ट्रेडमिल टेस्ट। यहाँ पे ट्रेडमिल टेस्ट कौन सी चिकित्सा से संबंधित है? ठीक है, ए हृदय, बी फेफड़े और यहाँ पे देखिए सी गुर्दा और डी पैर। ठीक है, यहाँ ट्रेडमिल टेस्ट की बात की जा रही है, तो ट्रेडमिल टेस्ट जो होता है वो किस से संबंधित है? ठीक है, तो देख लीजिए वो है सी गुर्दा से, जिसको किडनी कहते हैं। ठीक है, ट्रेडमिल टेस्ट कौन सी चिकित्सा से संबंधित है, याद रख लीजिएगा। ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये।
चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, होमोसेपियंस किस वैज्ञानिक का नाम है? ठीक है, होमोसेपियंस किस वैज्ञानिक का नाम है? ए बाघ, बी मेढक, सी मनुष्य और डी गुलाब। ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर है वो है सी, होमोसेपियंस जो है वैज्ञानिक का नाम जो है वो मनुष्य है। ठीक है, याद रखिएगा आप लोग, काफ़ी बार पूछा गया है क्वेश्चन ये, और ये Railway का रिपीटेड क्वेश्चन है। चलिए, स्वप्नों का अध्ययन कहलाता है A ethology, B phrenology, C oneirology और डी क्रोमेटोलॉजी। ठीक है, स्वप्नों का अध्ययन की बात की जा रही है तो यहाँ पे स्वप्नों का अध्ययन जो है वह है सी एनिरोलॉजी होता है। स्वप्नों का अध्ययन, ड्रीम का जो अध्ययन कहलाता है वो ऑनिरोलॉजी कहलाता है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। केंद्रीय वनस्पति अनुसंधान कहाँ अवस्थित है? ठीक है, केंद्रीय वनस्पति अनुसंधान कहाँ स्थित है? तो दोस्तों आपको ये बताना है। तो इसका जो राइट आंसर है ये है लखनऊ में। ठीक है, केंद्रीय वनस्पति अनुसंधान संस्थान कहाँ अवस्थित है? तो लखनऊ में है। दोस्तों ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी याद रखिएगा। अगर आप यूपी से हैं तो समझ लीजिए यूपी के जितने भी एग्जाम्स होते हैं उसमें काफ़ी एग्जाम में इसमें पूछा गया है और ये Railway में और दो तीन बार रिपीटेड क्वेश्चन है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, फलों का अध्ययन कहलाता है A pomology, B myology, C cardiology और डी हिस्टोलॉजी। तो दोस्तों फलों का अध्ययन की बात की जा रही है तो यहाँ पे फलों का अध्ययन जो कहलाता है वो क्या है? वो है ए पोमोलॉजी। ठीक है, फलों का अध्ययन कहलाता है पोमोलॉजी। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। मानव विकास का अध्ययन कहलाता है A ornithology, B anthropology, C astronomy और डी गायनोकोलॉजी। मानव विकास का अध्ययन, दोस्तों यहाँ पे ध्यान दीजिए, बात की जा रही है मानव विकास का अध्ययन कहलाता है जिससे मानव का विकास होता है उसको हम क्या कहते हैं। ठीक है, तो मानव विकास का अध्ययन जो है दोस्तों उसको हम कहते हैं एंथ्रोपोलॉजी। ठीक है, एंथ्रोपोलॉजी थोड़ा सा नाम डिफ़िकल्ट है, एक दो बार इस वीडियो को देखेंगे तो अपने आप इसको याद हो जाएगा आपको नाम। ठीक है, बट देख लीजिए मानव विकास का अध्ययन जो कहलाता है वो एंथ्रोपोलॉजी होता है। अगला देखिए, ऑस्टियोलॉजी किसका अध्ययन है? ठीक है, ऑस्टियोलॉजी किसका अध्ययन है? ए कोशिका संरचना, बी आंख, सी नाक और डी अस्थियाँ। ठीक है, यहाँ पे आप ध्यान दीजिएगा क्या होना चाहिए। ठीक है दोस्तों, तो ऑस्टियोलॉजी की बात की जाए तो आप देखिए यहाँ पे हड्डियों की बात हो रही है तो अस्थियों, ठीक है, अस्थियों की बात की जा रही है। ऑस्टियोलॉजी का अध्ययन होता है अस्थियों के लिए। चलिए अगले देखिए, केंद्रीय औषधि अनुसंधान संस्थान कहाँ अवस्थित है? ठीक है, केंद्रीय औषधि अनुसंधान संस्थान कहाँ अवस्थित है दोस्तों? तो ये रिपीटेड क्वेश्चन आ गया है। ठीक है, तो यहाँ पे ध्यान दीजिए ये लखनऊ में है। केंद्रीय औषधि अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? तो ये लखनऊ में। ठीक है, अगला देखिए, केंद्रीय चावल अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? देखिए यहाँ पे चावल की बात की गई है और सेंट्रल की बात की, केंद्रीय जो है चावल अनुसंधान संस्थान कहाँ अवस्थित है दोस्तों? तो इसका जो राइट आंसर आप देखिए, बताइए क्या होना चाहिए। इसका सी है कटक में है, ठीक है। केंद्रीय चावल अनुसंधान संस्थान कहाँ अवस्थित है? ये कटक में। दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये चीज़ों को आप ध्यान में रख करके क्वेश्चन याद करिएगा, क्योंकि छोटे-छोटे क्वेश्चन पे हम लोग ध्यान नहीं देते हैं और इसी वजह से हमारे मार्क्स कम हो जाते हैं। तो छोटे-छोटे क्वेश्चन को काफ़ी डीपली इस चीज़ को आप लोग याद कर लीजिए ताकि आपको कोई भी एग्जाम हो आप उस एग्जाम में बेटर कर सकें। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। कीटों का अध्ययन कहलाता है, ठीक है, कीटों का अध्ययन कहलाता है ichthyology, B dendrology, C entomology और डी सोरोलॉजी। ठीक है दोस्तों, तो कीटों का अध्ययन जो होता है वो सी एंटमोलॉजी होता है। कीटों का अध्ययन कहलाता है एंटमोलॉजी। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। यहाँ पे देखिए हाइड्रोजन बम किस अभिक्रिया पर आधारित है? ठीक है दोस्तों, हाइड्रोजन बम किस अभिक्रिया पर आधारित है? ए नाभिकीय विखंडन, बी नाभिकीय संलयन, सी उत्परिवर्तन, डी संवेग संरक्षण। ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वो है, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, बी नाभिकीय संलयन। ठीक है, हाइड्रोजन बम किस अभिक्रिया पर आधारित है? तो नाभिकीय संलयन पर आधारित है। अगला क्वेश्चन देखिए, परमाणु बम किस अभिक्रिया या आधारित है? परमाणु बम की बात की जाए, वहां पे देखिए फर्स्ट क्वेश्चन में हाइड्रोजन था और यहाँ पे देखिए परमाणु बम किस अभिक्रिया पर आधारित है? तो यहाँ देखिए ए नाभिकीय संलयन, बी संरक्षण और सी संवहन और डी नाभिकीय विखंडन। ठीक है, तो यहाँ पे जो राइट आंसर है दोस्तों वो है डी नाभिकीय विखंडन। परमाणु बम किस अभिक्रिया पर या आधारित है? तो नाभिकीय विखंडन पर आधारित है। अगला देखिए, रडार के आविष्कारक कौन है? रडार के आविष्कारक कौन है दोस्तों? तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा, ये वेरी इंपॉर्टेंट है। ठीक है, रडार के आविष्कारक कौन है? तो A Frank Hittel, B Landsteiner, C Albert Teller और डी मार्कोनी। ठीक है, तो जो इसका राइट आंसर है वो है सी अल्बर्ट टेलर। रडार के आविष्कारक हैं अल्बर्ट टेलर। अगला देखिए, न्यूट्रिनो की खोज किसने की थी? न्यूट्रिनो ऑप्शन में देख लीजिए, A Rutherford, B Pauli, C Roentgen, D Chadwick. ठीक है, तो जिसका राइट आंसर है वो है बी पाउली। नाइट्रिनो की खोज किसने की थी? वो पाउली ने की थी। अगला देखिए, आवर्त के नियम की खोज किसने की थी? यहाँ पे बात की जा रही है दोस्तों आवर्त, ठीक है, आवर्त के नियम की खोज किसने की थी? तो ए टोरिसोली ने, बी आइंस्टीन, सी जॉनसन और डी मेडलिप। तो इसका जो राइट आंसर है वो है डी मेडलिप ने की थी आवर्त के नियम की खोज। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
प्रथम नाभिकीय रिएक्टर किसके निर्देशन में बनाया गया था? प्रथम नाभिकीय रिएक्टर किसके निर्देशन में बनाया गया था? A Pauli, B Enrico Fermi, C Moseley और डी रोजर बेकन ने। ठीक है, तो जिसका राइट आंसर दोस्तों वह है बी एनरिको फर्मी। प्रथम नाभिकीय रिएक्टर किसके निर्देश में बनाया गया था? तो एनरिको फर्मी था। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। प्रथम हाइड्रोजन बम कब बनाया गया? देखिए दोस्तों ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है, याद रखिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि प्रथम हाइड्रोजन बम कब बनाया गया था? हाइड्रोजन बम कब बनाया गया था? ए 1955, बी 1855, सी 1930 और डी 1952। ठीक है, तो जिसका राइट आंसर दोस्तों वो है डी 1952। प्रथम हाइड्रोजन बम कब बनाया गया था? तो वो 1952 को बनाया गया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, प्रोटॉन किस प्रकार का कण है? ठीक है, प्रोटॉन किस प्रकार का कण है? ए आवेशहीन, बी धन आवेशयुक्त, सी ऋण आवेशयुक्त और डी कोई नहीं। तो यहाँ पे दोस्तों प्रोटॉन की, की बात की जा रही है, तो प्रोटॉन किस प्रकार का कण है? तो जो इसका राइट आंसर है वो है बी धन आवेशयुक्त। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। इलेक्ट्रॉन किस प्रकार का कण है? दोस्तों यहाँ पे बात की जा रही है इलेक्ट्रॉन की, तो इलेक्ट्रॉन किस प्रकार का कण है? तो अगर आपको आंसर आ रहा है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करते रहिए कि आपके आंसर क्या हैं। ठीक है, चलिए देखिए इसका ऑप्शन में क्या दिया, ए धन आवेशयुक्त, बी ऋण आवेशयुक्त, सी आवेशहीन, डी कोई नहीं। ठीक है, तो जिसका राइट आंसर है वो बी ऋण आवेशयुक्त। इलेक्ट्रॉन किस प्रकार का कण है? तो ऋण आवेशयुक्त है। ठीक है, चलिए अगला देखिए, न्यूट्रॉन किस प्रकार का कण है? अब यहाँ पे आ गया न्यूट्रॉन। न्यूट्रॉन किस प्रकार का कण है? तो ए धन आवेशयुक्त, बी ऋण आवेशयुक्त, सी आवेशहीन, डी इनमें से कोई नहीं। दोस्तों यहाँ पे देखिए कुछ जो नए स्टूडेंट हैं उनको नहीं पता है तो ध्यान देखिए, इनमें से कोई का मतलब ये होता है कि जो ऑप्शंस आपके दिए गए हैं उसमें से कोई ऑप्शन नहीं होगा, हो जो ऑप्शन नहीं होगा वो इसका राइट आंसर होगा। ठीक है, तो यहाँ देखिए न्यूट्रॉन किस प्रकार का कण है, तो न्यूट्रॉन जो है वो है आवेशहीन है। क्या है? आवेशहीन है। चलिए अगला देखिए, परमाणु बम का आविष्कार किसने किया था? दोस्तों ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, परमाणु बम की बात की जा रही है। ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। परमाणु बम का आविष्कार किसने किया था? A Otto Hahn, B Michael Faraday, C William Salk और डी गैलीलियो ने। ठीक है, तो जो इसका राइट आंसर है वो है ए ऑटो हॉन। ठीक है, परमाणु बम का आविष्कार किसने किया था? ऑटो हॉन ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रथम परमाणु बम कब बनाया गया था? ठीक है, A 1945, B 1952, C 1954 and D 1932। ठीक है, तो यहाँ जो राइट आंसर है वो है ए 1945। प्रथम परमाणु बम कब बनाया गया था? तो 1945 को बनाया गया था। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की थी? दोस्तों ये क्वेश्चन तो देखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ठीक है, ये वेरी इंपॉर्टेंट है।
इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की थी? तो यहाँ देखिए ऑप्शन ए एंडरसन ने, B Rutherford, C J J Thomson, D James Chadwick. ठीक है, तो जिसका राइट आंसर है वो है सी जे जे थॉम्सन ने इलेक्ट्रॉन की खोज की थी। अगला क्वेश्चन देखिए, प्रोटॉन की खोज किसने की थी? A Rutherford, B Goldstein, C Dalton, D Mendel. ठीक है, तो जिसका राइट आंसर है वह है बी गोल्डस्टीन ने की थी। प्रोटॉन की खोज किसने की थी? तो गोल्डस्टीन ने की थी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। यहाँ देखिए न्यूट्रॉन की बात की जा रही है। ठीक है, न्यूट्रॉन की खोज किसने की थी? तो ऑप्शन देख लीजिए दोस्तों, A Rutherford, B James Chadwick, C Galileo, D Newton. तो यहाँ पे न्यूटन की खोज किसने की थी? तो जिसका राइट आंसर है वह है बी जेम्स चैडविक ने न्यूटन की खोज की थी। अगला देखिए, पोलियो की टीका का खोज किसने किया था? जो पोलियो का टीका है, ठीक है, उसकी खोज किसने किया था? ए जॉन हैरिसन ने, B John E Salk, C J J Thomson, D Z Johnson. ठीक है, तो देखिए दोस्तों आपसे पूछा गया है जो टीका की खोज किसने किया था, तो आपको राइट आंसर अगर आ रहा है तो आप ज़रूर बताइएगा। ठीक है, चलिए देख लेते हैं इसका जो राइट आंसर है वो है B John E Salk. Polio की टीका की खोज जो की थी उन्होंने जॉन ई सॉल्क ने की थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, डायनामाइट के आविष्कारक कौन थे? A Alfred Nobel, B Mendeleev, C Torricelli और डी माइकल फैराडे। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए राइट आंसर जो है दोस्तों वो है ए अल्फ्रेड नोबेल ने डायनामाइट का आविष्कार किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, पॉजिट्रॉन की खोज किसने की थी? पॉजिट्रॉन, ठीक है, पॉजिट्रॉन की खोज किसने की थी? तो ए पाउली ने, B Anderson, C Johnson, D Roentgen. ठीक है, पॉजिट्रॉन की खोज किसने की थी? तो जिसका राइट आंसर दोस्तों एंडरसन ने पॉजिट्रॉन की खोज की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसकी वेधन क्षमता अधिक है? ठीक है, निम्नलिखित में से किसकी वेधन क्षमता अधिक है? तो दोस्तों यहाँ पे बताना है वेधन क्षमता की मतलब उसकी जो कैपेसिटी है वो कितनी ज़्यादा है। तो यहाँ पे देखिए ए अल्फा किरणें, बी बीटा किरणें, सी गामा किरणें और डी न्यूट्रॉन। ठीक है, तो जिसका राइट आंसर है वो है सी गामा किरणें जो है इसकी वेधा क्षमता जो है, जो इसकी कैपेसिटी है यानी जांच पड़ताल करने की, वो काफ़ी तेज़ है अदर जितने भी ऑप्शंस दिए हुए हैं। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, टेलीफोन का आविष्कार किसने किया था? दोस्तों बताइएगा इसका राइट आंसर क्या होगा। टेलीफोन का आविष्कार किसने किया था? तो ऑप्शन देख लीजिए, ए थॉमसन एल्वा एडिसन ने, B Galileo, C Alexander Graham Bell और डी जी मार्कोनी। ठीक है, तो जिसका राइट आंसर है वह है सी अलेक्जेंडर ग्राहम बेल ने टेलीफोन का आविष्कार किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, सोलर सिस्टम को किसने खोजा था? देखिए सोच, यहाँ पे काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये।
ठीक है, सोलर सिस्टम का आविष्कार किसने किया था? तो यहाँ पे A Copernicus, B Kepler, C Aryabhata, D Newton. ठीक है, तो इसका राइट आंसर है कॉपरनिकस ने सोलर सिस्टम का खोज किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, नाभिकीय विखंडन में ट्रिगर क्या है? दोस्तों यहाँ पे क्वेश्चन आ रहा है नाभिकीय विखंडन में ट्रिगर की बात की है, ट्रिगर क्या है? तो A electron, B neutron, C positron, D proton. तो इसका राइट आंसर है न्यूट्रॉन। नाभिकीय विखंडन ट्रिगर प्रोटॉन न्यूट्रॉन होता है। ठीक है, चलिए अगला देखिए, क्वांटम सिद्धांत किसने दिया था? क्वांटम का जो सिद्धांत था वो किसने दिया था? A Mendeleev, B Madame Curie, C जो था ये मैक्स प्लैंक और डी रॉन्टजन। तो क्वांटम सिद्धांत का किसने दिया था? तो क्वांटम सिद्धांत जो है दोस्तों वो मैक्स प्लांक ने दिया था। ठीक है, क्वांटम सिद्धांत मैक्स प्लांक ने दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, रेडियो धर्मिता का आविष्कार किसने किया था? यहाँ पे बात की जा रही है दोस्तों रेडियो धर्मिता का आविष्कार इन्वेस्टिगेट किसने किया था? तो A Henri Becquerel, B Albert Einstein, C Robert Koch, D Landsteiner ने। तो रेडियो धर्मिता का आविष्कार किसने किया था दोस्तों? तो जिसका राइट आंसर है वो है हेनरी बेकुरल ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रसिद्ध बिग बैंग थ्योरी किस मुख्य सिद्धांत पर आधारित है? तो यहाँ पे दोस्तों देखिए, प्रसिद्ध जो बिग बैंग थ्योरी है मुख्यतः किस सिद्धांत पर आधारित है? तो ऑप्शन देख लिए, ए जीनोम प्रभाव, बी डॉपलर प्रभाव, सी डी ब्रोगली प्रमेय एंड नेक्स्ट देखिए क्या है, डी ऊष्मागतिकी की सिद्धांत। तो यहाँ पे बिग बैंग थ्योरी की बात की जा रही है, तो जिसका राइट आंसर है वह है बी डॉपलर प्रभाव। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से कौन सूक्ष्म तत्व है? A chlorine, B hydrogen, C nitrogen, D oxygen. तो यहाँ में देखिए दोस्तों सूक्ष्म की बात की जा रही है, सूक्ष्म तत्व है, तो इसका राइट आंसर जो है वो है हाइड्रोजन है, ऑप्शन बी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत का प्रथम परमाणु रिएक्टर किस नाम से जाना जाता है? तो भारत का प्रथम परमाणु रिएक्टर जो है A Trombay, B Apsara, C Agni और डी नाग। तो इसका जो राइट आंसर दोस्तों वह है बी अप्सरा। भारत का प्रथम परमाणु रिएक्टर जो है वो अप्सरा के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इलेक्ट्रॉन के आवेश का निर्धारण किसने किया था? ठीक है, यहाँ पे देखिए इलेक्ट्रॉन के आवेश का निर्धारण किसने किया, तो देखिए ऑप्शन देख लेते हैं इसका, A Chadwick, B Thomson, C neutron और यहाँ पे देखिए डी मिलिकॉन। ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर क्या होना चाहिए आप लोग जरूर बताइए।
इसका राइट आंसर है यहाँ पे डी मिलिकॉन। ठीक है, चलिए अगला देखिए, परमाणु में अवस्थित सबसे हल्का कण है। जो परमाणु होते हैं, ठीक है, उसमें अवस्थित जो होते हैं, जो स्थित होते हैं, सबसे हल्का कण कौन सा होता है? ये देखिए, A proton, B electron, C neutron, D इनमें से कोई नहीं। तो जो इसका राइट आंसर है दोस्तों वो आपको बताना है, तो जल्दी से बताइए। जो इसका राइट आंसर है वो है बी इलेक्ट्रॉन होता है। ठीक है, चलिए अगला देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन, लकड़ी की आयु ज्ञात करने में सहायक है। जो लकड़ी होती है, यानी कोई लकड़ी हो या कोई वृक्ष हो, उसकी जो आयु ज्ञात की जाती है, उसकी एज की जो ज्ञात की जाती है वो किसकी सहायता से होती है? तो A carbon fourteen, B uranium, C cobalt और डी पोलिनियम। ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर है वो है कार्बन फोर्टीन। ठीक है, तो दोस्तों ये था super 30 के 30 क्वेश्चंस। ये आपको कैसे लगे क्वेश्चंस और आपको कितने आंसर आ रहे थे इसमें से, आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, ताकि आपकी प्रिपरेशन हमें भी पता लग सके कि आप किस तरह से प्रिपरेशन कर रहे हैं और कितने क्वेश्चंस आपके सही आ रहे हैं। तो दोस्तों मिलते हैं इसी तरह के नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप अपने घरों में सेफ रहिए, बाहर कम निकलिए, बिना ज़रूरत के कभी बाहर मत निकलिए। तब तक के लिए bye bye, take care, thanks for a lot.